जब एथन्स के बारे में सोचा भी नहीं गया जब मिस्र का अस्तित्व नहीं था जब रोम के बारे में लोगों ने कलपना भी नहीं की तब भी काशी थी काशी इतनी प्राचीन है काशी एक असाधारण यंत्र है जैसा ना उससे पहले कभी बना नहीं उसके बार ये शहर सिर्फ एक रहने की जगाई नहीं थी ये एक ऐसा यंत्र था जो आपको हर सीमा से परे ले जा सकता है एक ऐसा यंत्र जो इंसान को ब्रह्मांड से जोडता है यहां मून रूप से 54 मंदर शिव के लिए हैं और 54 शक्ति के लिए क्योंकि मानव शरीर को ही इस तरह से देखा जाता है इसका आधा हिससा पिंगला है और आधा इडा तो उन्होंने पूरे शहर को ही एक शरीर की तरह बनाए यह संगीत, कला, ज्ञान और व्यापार का भी एक मुख्य केंद्र था एलबर्ट आइंस्टाइन ने कहा था कि वेस्टन साइंसिस इंडियन मैथमाटिक्स के बिना एक कदम भी नहीं बढ़ा सकते और वो मैथमाटिक्स इसी जगए पैदा हुआ हजारों सालों से पूरी दुनिया से लोग यहां आते रहे हैं गौतम बुद्ध ने अपनी पहली शिक्षा भी यहीं आ कर दी अगर आप भारत में पैदा हुएं तो आपका एक मात्र सपना है काशी जाना काशी रस्मों से भरी हुई है यह अनुष्ठानों का केंदर रहा है भीतरी प्रक्रिया करने से ज्यादा भरोसे मन्द कुछ नहीं होता वो सबसे अच्छा तरीका है तो एक प्रक्रिया में दीक्षा मिलने के बाद आपको उसी पर निर्भर रहना चाहिए यह चीज़ें इसलिए बनाई गई क्योंकि यह जनता के लिए हैं उन्हें खुद के साथ कुछ भी करना नहीं आता पर वो इतना जानते हैं कि कुछ करना जरूरी है तो इसी लिए एक ऐसा यंत्र और यंत्र के साथ जुड़ी जटिल रसमे करना बहुत उप्योगी हैं क्योंकि इससे कई लोगों की एक साथ मदद होती है एक अनुष्ठान है जिसे सब्तरिशी पूजा कहते हैं सब्तरिशी यानि वो साथ शिश्य जो शिव के पहले शिश्य थे शिव के संदेश को फैलाने के लिए वो दूर जाने वाले थे तब उन्होंने पूछा हम आपकी पूजा कैसे करेंगे शिव ने उन्हें एक तरीका सिखाया वो बुले इस तरह कीजिए मैं आ जाओंगा ये पूजा उन्हें सिखाई गई थी फिर उन्होंने लोगों को सिखाई और आज भी ये उसी रूप में मौजूद है जैसे शिव ने सब्तरिशियों को सिखाई थी वो प्रक्रिया उन्होंने शुरू की और इस तरह से की कि उर्जा के धेर बनते चले गए दूसरों को शायद इसका एसास ना हो मेरे लिए ये एक जीवित सचाई है और लोगों के आसू बहने लगे वो नहीं जानते कि ये क्या है जो इसे कर रहे है वो नहीं जानते कि ये कैसे होता है पर वो सिखाई गई प्रक्रिया के हिसाब से पूझा करके इसे एक सचाई बना रहे हैं देखेे, इस नाव को चलाने वाले विक्ती इंजन बनाना नहीं जानता उसे बस उपयोग करना आता है जो काफी है, तो उन्होंने बस वैसे पूजा करना सीखा, जैसे सब प्रिशी करते थे, साथ लोगों ने बैट कर पूजा की, जो की जबरदस्त थी, मैंने किसी भी मंदिर में इतनी उर्जा कभी नहीं देखी, मैंने कई मंदिर देखे हैं, जहां भी मुझे उर्जा महसूस ह मैं जाता हूँ, मैं वहाँ प्रार्थना करने नहीं जाता, मैं मांगने नहीं जाता, मैंने जीवन में कभी किसी मंदिर में अभिशेक या पूजा नहीं किये, ठीक है? पर ये एक जबरदस्त विज्जान है, आपको ध्यान लिंग मंदिर में आकर बैठना चाहिए, ना कोई निर्देश नहीं मिला है, बिना किसी निर्देश के लोग ध्यान मय हो जाते हैं, तो ये तकनीके हैं, ना कि विश्वास प्रणाली, मैं कहूंगा कि अगर आप काशी जाने वाले हैं, तो कम से कम तीन महीने किसी ध्यान प्रक्रिया में दीक्षा लीजिए, कुछ समय ध्यान कीजिए, थोड़े ज्यादा समवेदन शील और शांत पनिये, अपनी सारी मान्यताएं घर पर छोड़ कर आईए, धन्यवाद, धन्यवाद सत्कुरू ये दुनिया की सबसे जटिल और रिफाइंड मशीन है, ये काशी है, ये अद्भुत है कि किसी ने ऐसी जगह बनाई, इसे बहुत बुद्धिमानी और काबिलियत से बनाया गया है, इसके पीछे दृष्टी और करुणा ये है कि ये सभी के लिए उपलब्ध हो, इसलिए ह पास प्रणाली की, इंद्रियों से परे जाकर उस चीज का अनुभव करने की क्षमता, जिसे फिलहाल परे की चीज माना जा रहा है, यही अकेला तरीका है जिससे मनुष्य जानेगा और जिससे मानव चेतना का विस्तार होगा, मानव समाज में हुए छोटे-छोटे को व्यवस्थित रूप से नश्ट किया जा रहा है, इन चीजों को वापस लाना महत्वपून है, अतीत से हम बच निकले, पर क्या हम भविश्य से बच पाएंगे? यह मानवता का दुर्भाग पूने तिहास है, कि धर्ती की सबसे महान चीजें नहीं बचती, सबसे चीजें बची रहती है, यदि हम समाज में अच्छी संस्कृति चाहते हैं, तो यह बहुत जरूरी है, कि हम आस-पास मौझूद संस्कृति का पोशन करें, वरना भद्दी चीजें वैसे भी हावी हो जाएंगी, भद्दी चीजें आसानी से प्रकट हो जाती है, उसकृति क जितना हमसे हो पाएं, हम एक और काशी नहीं बना सकते, पर मौझूदा काशी को जितना हो सके, उतनी अच्छी तरह से संभालें, और ज्यादा साधन बनाएं, जिनसे मनुष्य बड़ी संभावना से जुड़ पाएं, हमें पढ़ने के लिए और किताबों की जरूरत नहीं है हमें और अधिक व्याभारिक साधन और तरीके चाहिए, जिनसे इंसान खुद के बारे में अपनी समझ का विस्तार कर सके झाल शीन्स थार्दाश का विस्तार करें लाँ मस्च फुवाएं, जिए ऑं नम्स्च और तरीक बादे का समयिगक विस्तार का वेब्से एक भर कहाश्तार का विस्तार था समय प्याएं, लчи मनुष्य ऑन हमनुट नमाँ श्वायादार, प्रुदक्ण पुख एक प्विता ओम नम शिवाया